एक बार एक बहुत दुखी व्यक्ति एक Mahatma के पास जाकर कहता है कि हे Mahatma जी, मैं अपने जीवन से बहुत दुखी हूँ। मैं अपनी बीवी, बच्चों और अपने परिवार को भी खुश नहीं रख सकता। मैं अपने लिए कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ। कभी-कभी तो मुझे अपनी जिंदगी को खत्म कर देने के भी ख्याल आते हैं। हे Mahatma जी, आप इतनी साधना करते हैं, इतनी तपस्या करते हैं, क्या आप मुझे कोई ऐसा मार्ग बता सकते हैं जिससे मैं अपने पूरे परिवार का पेट पाल सकूं? क्योंकि मेरे लिए मेरी रोटी का इंतजाम करना भी बहुत मुश्किल है कि मैं ऐसे बुरे वक्त में जिंदा रहूं तो कैसे रहूं, कैसे अपने परिवार को खुश रखूं। कृपा करके कोई साधारण सा तरीका बताने की कृपा करें जो मैं आसानी से समझ सकूं, क्योंकि मैं इतना पढ़ा लिखा नहीं हूं। अगर आप बड़ी-बड़ी बातें करेंगे तो शायद मैं कभी समझ नहीं पाऊंगा। ये सुनकर Mahatma ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम एक काम कर सकते हो। तो वह युवक बोला, आप कृपा करें Mahatma, मैं पूरी कोशिश करूंगा। फिर Mahatma ने सामने की ओर इशारा करते हुए कहा कि उस ऊंची पहाड़ी पर एक मंदिर है और उस मंदिर के पास चींटियों का एक घर है जहां पर हजारों चींटियां रहती है। तुम्हें सुनने में बड़ा अजीब लगेगा, लेकिन वह चींटियां उस मंदिर की जमीन को खराब कर देती है, उस मिट्टी की उपजाऊ शक्ति को खत्म कर देती है, जिसके कारण वहां पर कोई भी पेड़ या कोई भी घास पनप नहीं पाती है। तुम मेरा ये काम करो, उसके बाद मैं तुम्हारे सवालों के जवाब दूंगा। तुम सात दिन तक रोज उस पहाड़ी पर जाओ और उन चींटियों के घर को तहस नहस कर दो, उसको तोड़ दो। जब भी तुम्हें कोई चींटियों का घर दिखे मंदिर के आसपास तो उसे वहीं पर तहस नहस कर दो। लेकिन याद रहे, घर को तोड़ने में कोई भी चींटी की मौत नहीं होनी चाहिए। इस बात को समझने का प्रयास करते हुए युवक वहां से चला गया। शायद उसको कुछ समझ में नहीं आया था कि Mahatma जी ऐसा क्यों करवा रहे हैं, क्यों Mahatma जी उन चींटियों पर अन्याय करवा रहे हैं, उनका घर तुड़वा रहे हैं, उन्हें नुकसान पहुंचा रहे हैं। आखिर कौन Mahatma ऐसा करेगा? लेकिन फिर भी उसने Mahatma की बात मानते हुए अगले दिन से ही पहाड़ी पर जाना शुरू कर दिया। जब वह पहले दिन पहाड़ी पर पहुंचा तो देखा कि बहुत सारी चींटियां अपना खाना जुटाने में लगी हुई है। सारी चींटियां एक कतार से चल रही है।
और अनाज के छोटे छोटे दाने उठाकर अपने घर में जमा करती जा रही है। ये देखकर पहले तो उस युवक का मन कमज़ोर पड़ गया। उसने सोचा कि ये इतनी मेहनत करके अपना घर भर रही है और मैं उनके घर को तबाह कर दूँगा तो इनको कितना बुरा लगेगा। लेकिन फिर उसने उन Mahatma की बात याद करते हुए उस घर को तोड़ना शुरू कर दिया। जल्द ही चींटियों में हाहाकार मच गया और वो इधर उधर दौड़ने लगी। अभी तक जो कतार से चल रही थी, अब वो बिखर गई और इधर उधर अपनी जान बचाने के लिए भागने लगी। थोड़ी देर में घर टूट गया और सारी चींटियाँ इधर उधर छुपने के लिए भाग चुकी थी। ये करने के बाद वह युवक दुखी मन से वापस अपने घर लौट आया और उसका मन परेशान था, दुखी था। वह पश्चाताप से भरा हुआ था। फिर उसने अपने बिस्तर पर रात में लेटे लेटे सोचा कि अब तो उन चींटियों का घर तबाह हो चुका है, अब वहाँ वापस जाने से क्या फ़ायदा। चींटियों का घर तबाह करने के लिए Mahatma जी ने कहा, जो मैं कर चुका हूँ। लेकिन फिर कुछ सोचकर अगले दिन उसने फिर से जाने का निश्चय किया और अगले दिन सुबह उठकर वह वापस उसी पहाड़ी पर पहुँच जाता है। पहाड़ी पर पहुंचकर वह उसी जगह पर पहुँचता है जहाँ पिछले दिन उसने उन चींटियों के घरों को तहस नहस कर दिया था। लेकिन वह ये देखकर चौंक जाता है कि उन चींटियों ने फिर से अपना घर उसी जगह पर बना लिया था और अब वह फिर से अपने घर के लिए सामान इकट्ठा करने में जुटी हुई थी। उस आदमी को देखकर लगा कि ये चींटियाँ कितनी मूर्ख है। इनको पता है कि कल ही इनका घर इसी जगह पर तबाह किया गया था और उसी जगह पर उन्होंने अपना नया घर भी बना लिया। और ये सोचकर वह आदमी हंसने लगा।
दोस्तों, यदि आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। आपके एक लाइक से हम मोटिवेट होते हैं और आपके लिए एक से बढ़कर एक प्रेरणादायक और ज्ञानवर्धक वीडियो लेकर आते हैं। धन्यवाद।
लेकिन फिर से Mahatma की बात याद करते हुए उसने उन चींटियों का घर तबाह करना शुरू कर दिया। फिर से उन चींटियों में हलचल मच गई और थोड़ी देर में वे चींटियाँ इधर उधर अपनी जान बचाने के लिए भागने लगी। कुछ ही देर में उनका घर फिर से नष्ट हो गया। युवक ने थोड़ा संतोष के भाव से देखा कि इस बार तो मैंने अच्छी तरह से उन चींटियों के घर को तबाह कर दिया है। अब तो वह चींटियाँ यहाँ पर अपना घर बना ही नहीं पाएगी। इसलिए जाने से पहले उसने उस घर पर ठंडा पानी भी डाल दिया ताकि चींटियाँ वहाँ पर अपना घर न बना सके। और इस तरह अपना कार्य पूरा करके वह युवक फिर से अपने घर लौट आया।
आज रात में सोते वक्त फिर से वह युवक यही सोच रहा था कि क्या Mahatma ये सही काम करवा रहे हैं? क्या किसी का घर तबाह करना किसी सिद्ध पुरुष को शोभा देता है? कहीं ऐसा ना हो कि वह Mahatma सिद्ध पुरुष हो ही नहीं। क्या पता शायद वह मुझे बेवकूफ बना रहे हैं। लेकिन फिर उसने निश्चय किया कि मैं अपने काम को पहले पूरा कर लेता हूं, उसके बाद ही पता चलेगा कि Mahatma ने मुझसे ऐसा कार्य क्यों करवाया। और ये सोचकर वह रात में सो जाता है। अगले दिन सुबह उठकर उस पहाड़ी की ओर निकल जाता है और पहाड़ी पर पहुंचकर वह उसी जगह पर पहुंचता है जहां पर उसने चींटियों के घर को तबाह कर दिया था। और ये देखकर खुश हो जाता है कि वहां पर कोई भी घर नहीं था, सारी चींटियां वहां से भाग चुकी थी। अब उसने सोचा कि अब मेरा रोज रोज आने का क्या फायदा, क्योंकि चींटियां तो अपना घर बदल चुकी है और Mahatma जी ने मुझे सात दिन के बाद आने को कहा था, लेकिन आज तो तीसरा ही दिन है, अब बाकी चार दिन वापस आने का क्या फायदा। और यही सोचकर उसने निश्चय किया कि यहां से वह सीधा Mahatma के पास जाएगा और उनको ये सारी बात बता देगा। जब वो युवक वहां से मुड़कर उस पहाड़ी से उन Mahatma की कुटिया की तरफ जाने लगा, तभी अचानक उसकी नजर एक और घर पर पड़ी जो कि चींटियों के द्वारा ही बनाया हुआ था। मतलब कि वह घर चींटियों ने ही बनाया था और अब वह चींटियां नए घर में वास कर चुकी थी। यह नया घर उनके पुराने घर से थोड़ी ही दूर पर था और जब उस युवक की नजर उस घर पर पड़ी, उसने सोचा कि शायद Mahatma को यह पता था कि ये चींटियां अपना घर यहां से बदलकर किसी दूसरी जगह पर बना लेगी, इसलिए उन्होंने मुझे सात दिन आने के बाद कहा था। और ये विचार करके वह उनका नया घर भी तोड़ने के लिए पहुंच जाता है। जब वह युवक वहां पहुंचा तो चींटियां इस तरह अपने कार्य में लगी हुई थी। वह अपने लिए खाना इकट्ठा कर रही थी और अपने घर में जमा कर रही थी। जहां पुराना घर टूटा था वहां भी अनाज के दाने बचे हुए थे और चींटियां वहां से भी अनाज इकट्ठा करके वापस अपने नए घर में ला रही थी। यहां पर फिर से युवक का मन थोड़ा कमजोर पड़ गया, क्योंकि वह खुद भी कमजोर था, खुद भी वक्त का मारा हुआ था, इसलिए उसके मन में उन चींटियों के प्रति दया का भाव उमड़ रहा था।
उनके ऊपर उसे दया आ रही थी। वह चाहता था कि उनकी मदद करें, लेकिन वह उल्टा उनको नुकसान पहुँचा रहा था। लेकिन उसने Mahatma की बात को याद करते हुए फिर से उस घर को तोड़ने का निश्चय किया और उसने इस बार बड़ी ही सावधानी के साथ बिना किसी चींटी को कोई नुकसान पहुंचाए वह घर तबाह करना शुरू कर दिया। समय थोड़ा ज्यादा लगा क्योंकि किसी भी चींटी को नुकसान न पहुंचाने की शर्त Mahatma ने पहले ही दे रखी थी, इसलिए वह बड़ी सावधानी के साथ उन घरों को तबाह कर रहा था। लेकिन आखिरकार उसने उस घर को भी तबाह कर दिया और उस घर को तबाह करने के बाद वह बड़े ही दुखी मन से और इस बार वह पहले से भी ज्यादा दुखी था क्योंकि उसने उनका नया घर भी तोड़ दिया था। वो उन चींटियों को बसने ही नहीं दे रहा था और वह अपने आप को शैतान या दानव समझने लगा था। लेकिन फिर भी उसने Mahatma की बात को मानते हुए सब किया था और वह अपने घर पर दुखी मन से वापस आ गया। रात में सोने से पहले एक बार उसने फिर से सोचा कि मैं कितना बड़ा शैतान हूं, कितना बड़ा दानव हूं, मैं चींटियों को बसने के लिए कोई जगह ही नहीं दे रहा हूं। वह चींटियाँ मेरे बारे में क्या सोचती होगी कि मैं कितना बड़ा दानव हूं, आखिर क्यों वह Mahatma मेरे द्वारा यह काम करवा रहा है। लेकिन फिर भी उसने अगले दिन जाने का निश्चय किया और अगले दिन सुबह सुबह वह फिर से वहाँ पर पहुँच गया और वह फिर से चींटियों को देखकर आश्चर्यचकित रह जाता है। इस बार चींटियों ने एक और नई जगह पर अपना घर बना लिया था। वह तो पहले से भी ज्यादा ऊर्जा के साथ काम कर रही थी और उन्होंने एक रात में पहले से भी बड़ा घर बना लिया और अब वह फिर से अपना अनाज और खाना जुटाने में लगी हुई थी। ये देखकर उस आदमी को लगा कि ये चींटियाँ किस मिट्टी की बनी है और उनको बार-बार यहाँ से भगाने की कोशिश कर रहा हूँ और ये वहीं पर अपना घर बना लेती है। क्या इनको पता नहीं कि मैं इन्हें यहाँ भी बसने नहीं दूँगा। ये चींटी है, दिखने में इतनी छोटी है, लेकिन फिर भी ये मुझसे हार नहीं मान रही है। बड़े अफसोस की बात है। और इस बार उसने गुस्से में उस घर को तहस-नहस करना शुरू कर दिया, लेकिन इस बार तहस-नहस करते हुए कुछ चींटियाँ वहीं पर मर गई, उसके पैरों तले कुचल दी गई। चींटियों को कुचलने के बाद जब वह अपने अहंकार से बाहर आया तो उसने देखा कि गुस्से में उसने उन चींटियों को कितनी पीड़ा पहुंचाई है। उसका मन पश्चाताप से भर गया और वह रोता हुआ अपने घर की तरफ बढ़ गया। रात में सोते वक्त उसने सोचा कि मैं उन चींटियों पर बहुत ज्यादा अत्याचार कर रहा हूँ।
अब इससे ज़्यादा अत्याचार मैं नहीं कर पाऊँगा। और यही सोचकर वह अगले दिन उन चींटियों के लिए अपने घर से थोड़ा आटा लेकर उस पहाड़ी पर पहुँच जाता है। आज उसके मन में उन चींटियों के प्रति श्रद्धा, दया का भाव था। आज वह उनकी मदद करना चाहता था। वहाँ पर पहुँचा तो चींटियाँ फिर से अपने नए घर को बनाने में जुटी हुई थी। तो उसने बड़ी ही करुणा के साथ उन चींटियों को अपना लाया हुआ आटा खिलाया और अगले सात दिनों तक वह ऐसा ही करता रहा। वह रोज सुबह जाता और उन चींटियों को अपने हाथों से आटा खिलाता। सात दिन के बाद वह युवक उस Mahatma के पास पहुंचकर हाथ जोड़कर बोलता है कि, हे Mahatma, मुझे माफ कर देना। मैंने उन चींटियों को तबाह करने की बहुत कोशिश की, उनका घर तबाह किया भी। एक बार नहीं, चार चार बार मैंने उनका घर तोड़ा। उसके बाद मैं हिम्मत नहीं कर पाया, उसके घर को नहीं तोड़ पाया। मैं समझ सकता हूं कि मैं आपका काम पूरा नहीं कर सकता और इसके बदले आप मुझे तरीका भी नहीं बताएँगे जो कि मुझे मेरे बुरे समय से बाहर निकाल सकता है। लेकिन मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। मुझे लगता है कि मैंने जो किया वह सही किया, इसलिए मैं आपसे आज्ञा लेकर वापस जा रहा हूँ। कृपया मुझे वापस अपने घर जाने की आज्ञा दीजिए। ये सुनकर Mahatma ने मुस्कुराते हुए कहा कि अरे बेटा, कहाँ चल दिए? रुको तो, थोड़ा जलपान तो कर लो, थोड़ी देर ठहर जाओ, उसके बाद चले जाना। और ये कहकर वह Mahatma उस युवक के लिए पानी लेकर आते हैं। पानी पिलाने के बाद Mahatma उस युवक से पूछते हैं कि तुम मुझे ये बताओ कि आखिर तुम उन चींटियों का घर तबाह क्यों नहीं कर सके? वह चींटियाँ तो छोटी है, तुमसे काफी ज्यादा कमजोर भी, और तुम इतने विशालकाय हो, फिर भी तुम उन छोटी छोटी चींटियों का घर तबाह नहीं कर पाए। कहाँ गई तुम्हारी शक्ति, तुम्हारी ताकत? इसका जवाब देते हुए उस युवक ने कहा कि हे Mahatma, मैंने उन चींटियों का घर तबाह कर दिया था, बार बार किया था। एक बार तो अपने गुस्से में उन चींटियों की भी हानि पहुँचा दी थी, लेकिन जिस दिन मैंने उनको हानि पहुंचाई उसी दिन मुझे लगा कि मैं उनको हानि क्यों पहुँचा रहा हूँ, क्यों इनको इतनी तकलीफ दे रहा हूँ। और उसी दिन से मैंने उनको क्षति पहुँचाने की बजाय, नुकसान पहुँचाने की बजाय उनकी मदद करनी शुरू कर दी। ये सुनकर उन Mahatma ने कहा कि यही तो सीखने की बात है। एक छोटी सी चींटी हमें जीवन का संदेश दे जाती है। मैंने तुम्हें उन चींटियों का घर तबाह करने के लिए नहीं भेजा था, मैंने तुम्हें इसलिए भेजा था ताकि तुम उन चींटियों से कुछ सीख ले सको। तुम्हें क्या सीख मिली उन चींटियों से, क्या मुझे बता सकते हो? ये सुनकर उस युवक ने पूरी कहानी बयां कर दी। पूरी कहानी सुनाने के बाद Mahatma ने मुस्कुराते हुए कहा कि बेटा, पहली सीख जो इन चींटियों से ले सकते हो वह यह थी कि तुमने कितनी बार उनके घर को तोड़ने की कोशिश की, कितनी बार प्रयास किया कि उनका घर तबाह हो जाए, लेकिन वह हर बार अपना नया घर बना लेती थी। उन्होंने कभी भी हार नहीं मानी। अगर वह हार मान लेती तो वह चींटियाँ तुम्हें वहाँ पर नहीं मिलती, क्योंकि जीवन कार्यशीलता का नाम है। लेकिन हम मनुष्य एक दो बार में ही हार मान लेते हैं और एक बार हारने पर ही टूट जाते हैं, हताश हो जाते हैं और फिर जीवन में प्रयास करना ही छोड़ देते हैं। कुछ लोग तो अपने ज़िंदगी को खत्म करने को उतारू हो जाते हैं, लेकिन जानवरों में तुमने एक बात देखी होगी कि वह अपना जीवन खुद से कभी खत्म नहीं कर सकते। तुमने कभी नहीं सुना होगा कि किसी जानवर ने आत्महत्या कर ली, चाहे वह जानवर कितना भी भूखा प्यासा क्यों ना हो, कितना ही दुखी क्यों ना हो, लेकिन वह अपने जीवन के लिए हमेशा संघर्ष करता है। परंतु वहीं दूसरी तरफ़ हम मनुष्य एक दो बार हताश होने पर ही अपना जीवन खत्म कर लेते हैं। जीवन तो कर्मशीलता है, कर्म करने का नाम है। जीवन और मृत्यु तो आखिरी विश्राम है, परम विश्राम है। इसलिए मृत्यु से पहले कर्म करना कभी मत छोड़ना, क्योंकि मृत्यु के बाद तो तुम परम विश्राम में चले ही जाओगे। तो उससे पहले कर्म करना क्यों छोड़ रहे हो, क्यों हताश हो रहे हो? अगर तुम्हारा एक घर टूट गया तो दूसरा घर बनाने का प्रयास करो, कोशिश करो, और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ये तुम उन चींटियों से देख चुके हो। देखने में तुमसे कितनी छोटी है वह चींटियाँ और तुम इतने बड़े हो, लेकिन उनका मन तुम्हारे मन से ज्यादा विशाल और बड़ा है। इतना विशाल है, इतना दृढ़ संकल्प है कि इतनी बार घर टूटने पर भी उन चींटियों ने कभी हार नहीं मानी। दूसरी सीख यह है कि जब भी हमारे ऊपर बुरा समय आता है, हमें लगता है कि ये समय कभी नहीं जाएगा, ये समय मेरे जीवन को बर्बाद कर देगा, मुझे कभी नहीं जीने देगा। और अपने इन्हीं ख्यालों से, अपने इन्हीं विचारों से, जिसका असलियत में कोई अस्तित्व नहीं है, वह सिर्फ विचार है, और वही विचार हमारे मन को दुखी कर देते हैं और इसलिए हम प्रयास करना भी छोड़ देते हैं। लेकिन तुम खुद सोचो कि बार बार यदि प्रकृति हमें क्षति पहुंचाएगी, नुकसान पहुंचाएगी, लेकिन कब तक पहुंचाएगी? अगर हम बार बार फिर से उठकर फिर से नया प्रयास करते रहेंगे तो प्रकृति भी हमारे सामने घुटने टेक देगी और वह भी एक दिन हमारे ऊपर दयावान हो जाएगी, कृपालु हो जाएगी और वह हमें सब कुछ देने लगेगी जिनकी हमने कभी कामना की थी। तुमने खुद देखा कि तुम उन चींटियों को तबाह करने के लिए पहुँचे थे, लेकिन बाद में तुम ही उन चींटियों को अनाज और आटा देने लगे। तुम ही उन पर कृपालु हो गए। क्यों हुए?
क्योंकि तुमने देखा कि वो चींटियां हार ही नहीं मान रही थी। इसी तरह अगर तुम भी अपने जीवन में कभी हार नहीं मानोगे तो एक न एक दिन ये प्रकृति तुम्हें वह सब कुछ देगी जो तुम अपने जीवन में पाना चाहते हो। इसलिए दो सीख याद रखना, एक कर्मशीलता जिसमें अपना कार्य करते जाना है, और दूसरा ये कि एक न एक दिन प्रकृति तुम्हारे उस कार्य का परिणाम तुम्हें जरूर देगी। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।